Hi Sakhis welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम ये मल्टी लेयर्स देखेंगे। ये एक Shag cut है जिसको कि मैंने आपको सिखाने के लिए इन क्लाइंट के ऊपर बताया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इनके बाल कैसे थे और कटने के बाद कैसे हो गए। तो ये है इनके बाल जो कि बग़ैर कटे हुए हैं। तो इनको बालों की अपनी लेंथ बहुत ज़्यादा कम नहीं करनी है, बस जो शेप में आ जाए बस उतना ही करना है। तो ये देखिए इनके बालों का लुक और इनका बिफोर लुक और आफ्टर लुक मैं हेयर कट के बाद आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले बालों को टैंगल फ्री करना है, यानी कि बालों से जो में जो उलझने होती हैं ना, उनको धीरे धीरे करके सुलझा लेना है। बालों को कैसे सुलझाना है, हम नीचे से शुरू करेंगे बालों को सुलझाना। काफ़ी उलझे हुए बाल थे। कोई भी बाल अगर आपके पास आते हैं तो आप नीचे से, जड़ से नहीं, नीचे से बालों को सुलझाना शुरू करें। और जब बाल नीचे से सुलझाएंगे ना तो बाल टूटेंगे भी नहीं और अच्छी तरह से वो सुलझ जाएंगे। नीचे पहले नीचे के बाल को सुलझाएं, फिर ऊपर के बालों को सुलझाएं। तो ये देखिए इनके बालों का ये लुक है और ये इनके बालों को नीचे से करीब दो इंच काटना है और ऊपर से हमें लेयर्स देनी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं, कटिंग को शुरू करते हैं सॉरी, और देखते हैं कि इसकी कटिंग किस प्रकार से की जाएगी। तो चलिए यहाँ पे मैंने बालों को अच्छी तरह से टैंगल फ्री कर लिया है और अब मैं कटिंग शीट लगा रही हूँ। कटिंग शीट लगाना बिल्कुल भी नहीं भूलें। और उसके बाद बालों को ड्राई वेट कर लें, यानी कि पानी से गीला कर लें। गीले बालों में कटिंग अच्छी होती है, खास करके इस टाइप की जो Shag कटिंग होती है ना, ये गीले बालों में करो तो बहुत अच्छी होती है। अब नीचे के बालों को देख रहे हैं, बहुत टेल से हो रहे हैं, यानी पूंछ पूंछ से हो रहे हैं, तो सबसे पहले मैं उनको निकालूंगी, ठीक है। उसके बाद अच्छी तरह से कॉम किया है, बालों को बिल्कुल चिपका लिया है कंधे से और उसके बाद नीचे के बालों को ट्रिम कर रही हूँ मैं। उसके बाद कटिंग को शुरू करूँगी। थोड़े थोड़े से बालों को निकालना है इस तरह से। बिगनर्स हैं आप, धीरे धीरे आप कटिंग सीख जाएंगे। कभी मैं डमी में, कभी क्लाइंट के ऊपर कटिंग आपको बताया करूँगी। और मैंने स्ट्रेट कट बताया है आपको और अब ये मैं Shag cut बता रही हूँ और इसके साथ साथ मैं you cut वगैरह भी बताऊंगी, बट अभी चूँकि यहाँ पे अपने क्लाइंट का की कटिंग आ गई थी तो मैंने सोचा चलो पहले Shag cut ही बता दूँ। और पीछे के बाल जो है ना, मैं लाइट यूर सा काट रही हूँ। तो यहाँ पर देखो कि कटिंग थोड़े थोड़े से बाल ही मैंने किए हैं, क्योंकि अभी जो कोई भी क्लाइंट जब घुसता है ना तो अगर बोल देता है पहले ही कि बाल के लेंथ कम करने हैं तो पहले आप कम ही काटा करें, ज़्यादा काट देने से फिर क्लाइंट आपका नाराज़ हो सकता है। तो मैं आपके को कुछ टिप्स भी देती चली जा रही हूँ जिससे कि आप इस लाइन में आगे बढ़ सको। तो देखो थोड़े से बालों को अभी निकाला है मैंने। उसके बाद क्या करना है, बालों को दो भागों में बांटा है मैंने, यानी कि सेंटर से आगे से लेकर पीछे तक मैंने मांग निकाला है और बालों को इस तरह से दो भागों में मैंने बांटा है। थोड़ी सी वीडियो बनाते हुए लाइट की प्रॉब्लम हो रही थी मुझे, लेकिन होप कि आप माइंड नहीं करेंगे। और ईयर टू ईयर वाले बालों को ना आगे कर दिया है।
उसके बाद क्राउन एरिया से बालों की एक लट को उठाई है मैंने, यानी कि सिर के बिल्कुल ऊपर से, यानी सिर का जो बीच का हिस्सा है, आधा हिस्सा आगे और आधा हिस्सा पीछे होता है तो जो बीच का हिस्सा होता है ना उसको क्राउन एरिया बोलते हैं, वहाँ से मैंने बालों को उठाया है गाइडलाइन के लिए और उनको कॉम करके बिल्कुल सीधा ले गई हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद अब नेप एरिया से, यानी कि गर्दन के नीचे से, यानी कि सबसे नीचे वाले बाल को उठाया है मैंने, और अब इन दोनों बालों को मिला करके जहाँ पे एक्स्ट्रा होंगे ना क्राउन एरिया वाले बाल, उसको काट रही हूँ मैं। तो ये क्राउन एरिया वाले बाल एक्स्ट्रा हैं और यही आपके गाइडलाइन बनेंगे। अब इसको यहाँ पे इस तरह से रख दिया है मैंने, आप चाहें तो सेक्शन क्लिप से उसको सिक्योर कर लें। उसके बाद स्ट्रेट निकाला है ऊपर के बालों को, क्राउन एरिया से नीचे वाले बालों को निकाला है और उस गाइडलाइन से मिला दिया है और ऊपर की ओर कॉम करती हुई ले गई हूँ, धीरे धीरे से ऊपर कॉम करती हुई ले जाइए आप। उसके बाद उस गाइडलाइन से मिलाते हुए बालों को कट कर दीजिए इस तरह से, ठीक है। ये एक्स्ट्रा बाल है। तो इस कटिंग में क्या होता है ना, लेयर्स बहुत प्यारे आते हैं और बाल भी छोटे नहीं होते हैं। तो बाल नीचे वाले जो है ना, जो हमने ट्रिमिंग करी थी बालों की, उतने ही रह जाएंगे और बाकी बाल जो है इनके कट जाएंगे। अब दूसरी लेयर उठानी है हमने, तो इस तरह से उठानी है और देखिए ऊपर की गाइडलाइन मैंने पकड़ रखी है और इसको इस तरह से। तो अभी जो बाल कटेंगे ना वो पहले वाले बालों से थोड़ा कम कटेंगे और नीचे वाले बाल बिल्कुल ही कम कटेंगे। तो यही इस कटिंग की पहचान है, जिससे कि नीचे के बाल ना लंबे ही रह जाते हैं, कटते नहीं हैं। अब इसको इस तरह से कोम करना है और इसको ऊपर की ओर ले जाना, ऐसे इस तरह से ऊपर की ओर ले जाइए और एकदम धीरे धीरे करके आप कॉम करेंगे तो बड़े आराम से बैलेंस अपने हाथों का बनाए रखिएगा। आप बिगनर है तो थोड़ी मुश्किल होगी आपको, लेकिन इस तरह से अगर आप कटिंग करते हो ना तो बैलेंस हाथों का बनाए रखते हो तो कटिंग हो जाएगी। और अब देखो नीचे वाले बाल बिल्कुल ही कम कटे, नहीं के बराबर कटे। तो ये अब जो है ना लेयर आ गई। अब इनके बाल ड्राई और फिजी हैं तो आपको लेयर शायद नहीं दिख रहे होंगे, लेकिन सेट करने के बाद ये बाल बहुत अच्छे से निखर कर आते हैं। तो ड्राई और फिजी बाल हैं तो आप उसकी घर पे केयर कर सकते हो, हेयर स्पा करवा सकते हो, पार्लर में जा कर के घर में एलोवेरा दही लगा सकते हो। मतलब बालों को अगर आप अच्छी तरह से डाइट के साथ साथ ऊपरी केयर भी करोगे ना तो बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं। और, और अब चलते हैं दूसरी तरफ के बालों की ओर। तो वो जो गाइडलाइन लिया था ना हमने, उसको मैंने मर्ज कर दिया है अभी और ईयर टू ईयर वाले बालों को आगे रखा है और अब ऊपर से जब उठाऊंगी तो वो मर्ज वाले जो गाइडलाइन है वो भी आ जाएंगे। और दूसरी तरफ के बाल को मैंने सेक्शन क्लिप से सिक्योर कर दिया है। तो अब देखो यहाँ से जब मैंने इन बालों को उठाया तो हमारी गाइडलाइन भी इन बालों के साथ आ जाएगी, है ना। अब इस गाइडलाइन को हमने कैसे पहचानना है, ये देखिए बाल ऊपर की ओर गए आपके, है ना, और यहाँ पे हमें आपको गाइडलाइन दिख जाएगा।
जो बाल छोटे हैं ना, वही हमारी गाइडलाइन होंगे। तो इस तरह से मैं कॉम कर रही हूँ, थोड़े से बाल उलझ रहे थे तो इस तरह से कॉम कर रही हूँ। और ये जो एक्स्ट्रा दिख रहे हैं ना, ये देखो, ये एक्स्ट्रा दिख रहे हैं, उसको हमने काट दिया है। तो ऊपर के बाल सबसे ज़्यादा कटे, नीचे वाले थोड़े कम कटेंगे और उससे नीचे तीन लेयर लिया है मैंने तो उससे थोड़े कटेंगे। तो इस तरह से इसको भी ऊपर वाले को मैंने इस तरह से रख दिया है और अब नीचे वाले बालों को काट रही हूँ मैं। तो एक लेयर और लूँगी, तीन लेयर करके काटा है मैंने। तो यहाँ पे मल्टी स्टेप, जब इसको छोड़ेंगे ना तो नीचे मल्टी स्टेप्स आ जाएगा। और अब इस तरह से इन बालों को ऊपर ले गई हूँ। बस यहाँ पे जो कॉम करते हैं ना, उसका ही ध्यान रखना है और बिल्कुल स्ट्रेट ले जाना है। ये डरना नहीं है कि बहुत सारे बाल कट जाएंगे। शुरू शुरू में मैं भी डरा करती थी, लेकिन धीरे धीरे जब आपको आदत हो जाएगी तो ये कटिंग करने में आप डरोगे नहीं। शुरू शुरू में तो डर लगता है सबको, लेकिन धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाती है तो फिर डर नहीं लगता। और प्रैक्टिस कैसे करें, कई लोगों की प्रॉब्लम है, लोग अपने बाल नहीं देते, तो थोड़ा सा इन्वेस्ट करना पड़ेगा आपको। आप डमी ले सकते हो, डमी में काट सकते हो, हाथों को सेट कर सकते हो डमी के ऊपर, है ना। पहले स्ट्रेट काट लिया, फिर उसी में यू काट लिया, फिर लेज़र काट लिया, फिर लेयर्स काट लिया, तो इस तरह से फिर मशरूम काट लिया, फिर ब्लेंड काट लिया। तो एक डमी में कई तरह की कटिंग हो जाती है। थोड़े थोड़े बाल काटने हैं आपको। और ये देखिए, ये पूरी कटिंग हो गई और नीचे पहले के बालों से अंतर आ गया ना इस इन बालों में। और अब चलिए फ्रंट में जो हमने ईयर टू ईयर वाले बाल छोड़े थे ना, उसको काटना है। तो ईयर टू ईयर वाले बालों को थोड़ा सा लिया है मैंने एक साइड के बालों को, और पीछे इसके क्राउन एरिया से मैं गाइडलाइन लूँगी। तो ये देखो, क्राउन एरिया से मैंने गाइडलाइन लिया है और मैंने कोशिश करी है आपको दिखाने की पास से, होप कि आपको समझ आ रही होगी। तो पीछे से थोड़े से बालों को उठा करके मैंने ईयर टू ईयर वाले बालों में मिला दिया है और उसके बाद कॉम कर रही हूँ मैं। तो इस तरह से कॉम करते चले जाना है, काफ़ी ऊपर की ओर ले जाना है इन बालों को। ड्राई फिजी बाल होने की वजह से ये फंस रहे हैं, वरना फंसते नहीं है बाल, सिल्की बाल रहते हैं तो फटाफट से कट जाते हैं। तो इस तरह से कॉम करते जाइए। उलझे हैं बाल तो कोई बात नहीं, हमारा काम है ये, हमें सुलझाते हुए जाना है और फिर कटिंग करनी है। तो इस तरह से देखो कि ऊपर की ओर ले गए हैं और ये जो बाल एक्स्ट्रा नज़र आ रहे हैं ना, वो सारे कट जाएंगे। अब आपको लगेगा कि लेंथ छोटी हो जाएगी, नहीं, लेंथ बिल्कुल भी छोटी नहीं होगी, लेंथ प्रॉपर रहेगी। जो ऊपर के बालों में स्टेप्स आने हैं ना, वो अच्छे दिखेंगे। और उसके बाद जो नीचे वाले ये वाले बाल रह गए हैं नीचे वाले, इस पार्टिंग को करते हुए अब हमें नीचे वाले बालों के साथ इसको मिला देना है। अब ये देखो, ये सारे बाल मैं ले ले, ले, ले रही हूँ अब, और बिल्कुल इसको ऊपर की ओर उठाना है। तो अभी तक आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को कर देना लाइक, लाइक करने के साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। इसके साथ साथ आप शेयर करके कमेंट भी कर सकते हो। तो इस तरह से देखें आप, सारे बाल ले लिए ना मैंने एक तरफ के, और अब इनको ऊपर लेती गई लेती गई और अब गाइडलाइन से मिलाते हुए इन बालों को कट कर दूंगी। ठीक है, कटिंग का मतलब ही है ना कि थोड़े से बाल जाएंगे, बिल्कुल बाल नहीं जाएंगे तो कटिंग ही कैसे होगी, है ना। तो अब दूसरी तरफ के बाल को भी सेम तरीके से काटना है। तो मेरी ये जो क्लासेस चल रही हैं ब्यूटिशियन की, अगर आप रेगुलर इनको करते हो तो मैं सर्टिफिकेट भी दूंगी, आपके आप लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए मैं सर्टिफिकेट दूँगी जो कि मेरे क्लासेस को रेगुलर कर रहे हैं और पूरा कोर्स होने के बाद मैं उनको सर्टिफिकेट दूँगी। और आपको कुछ अगर नहीं समझ में आता है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में कर सकते हो या इंस्टाग्राम पे आप मुझे डीएम कर सकते हो। मैं सबके क्वेश्चंस के जवाब देने की कोशिश करती हूँ और सबके क्वेश्चन के जवाब मैं देती हूँ। तो इस तरह से देखिए कि पूरी कटिंग हो गई और अब पीछे वाले बालों को थोड़ा थोड़ा सा करके हमने मिला देना है इस तरह से। देखिए इस तरह से हमने मिलाया है पीछे वाले बालों को। ये चेकिंग है एक तरह से, बाल चेक हो जा रहे हैं कि कितने कटे हैं और कितने कितने अनइवन से हैं और कितने नहीं हैं। तो अनइवन से बाल थोड़े बहुत थे जो वो इस तरह से मिला देने से ना निकल जाते हैं। वीडियो लंबी हो गई है थोड़ी सी, क्योंकि पूरा जब डिटेल में बताओ तो वीडियो लंबी ही बनती है। बहुत ज़्यादा एडिटिंग करने से वीडियो छोटी हो जाती है। जब हम कटिंग करते हैं तो थोड़ा टाइम लगता ही है और वीडियो में जब समझाना होता है तो और टाइम लग जाता है। तो इस तरह से देखो कि बैक साइड की मैंने कटिंग कर ली, फ्रंट से मिलाते हुए बैक की कटिंग भी हो गई और अब जो थोड़ा सा फ्रंट साइड से एक्स्ट्रा निकल रहा है उसको भी मैं निकाल रही हूँ, ठीक है। उसके बाद फिर हमने इसको क्या करना है, इस तरह से थोड़ा सा कैंची में जो भी एक्स्ट्रा आ रहे हैं सबको हमें निकालते हुए चले जाना है। मेरे प्लेलिस्ट में बहुत सारे कटिंग की वीडियोस हैं। आजकल कटिंग मैं कम डाल पा रही हूँ, लेकिन मेरे पहले की वीडियोस बहुत सारे हैं कटिंग की। उससे आप ब्लंट, बॉब कट, ये सब सारे कटिंग सीख सकते हो। उन उनमें भी मैंने काफ़ी डिटेल में बताया हुआ है। क्लासेस तो मेरी चल रही हैं और मैं कटिंग सारा बताऊंगी आपको, लेकिन आप मेरे पहले की वीडियो भी प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हो, ठीक है। और अब क्या करना है, देखो कि इन बालों को सही कटे हैं या नहीं कटे हैं, इनको चेक कैसे करना है। तो कॉम करते जाइए आप, धीरे धीरे करके बालों को बिल्कुल ऊपर की ओर उठाते चले जाना है, कुछ इस तरह से जैसे मैं उठा रही हूँ। और अब अपने बालों को थोड़ा और गीला कर लेना। मेरा बाल, मेरे बाल जो है ना काटते समय थोड़े से ड्राई हो गए हैं, लेकिन मुझे प्रैक्टिस है तो मैं इसमें भी कर ले रही हूँ। लेकिन आप पूरे बालों को अच्छी तरह से गीला कर लेना, बाद में ब्लो ड्रायर करके उनको सुखा लेना। तो इस तरह से देखिए पूरे बालों को ऐसे उठाओगे और ये बाल बिल्कुल इक्वल आएंगे अगर आपकी कटिंग सही हुई है तो। तो चलिए चेक करते हैं कि हमारी कटिंग सही हुई है या नहीं हुई है। तो इस तरह से पूरे बालों को धीरे धीरे करके सुलझाती जा रही हूँ मैं और ऊपर की ओर उठाती चली जा रही हूँ मैं। अब ये पूरे बाल जब ऊपर की ओर उठ गए, उठ जाएंगे तो हमें दिखेगा, अगर जो बाल हमें एक्स्ट्रा दिखेंगे ना हमारी कटिंग में, बस वही गड़बड़ी है। तो बस देखो इतने जब मैंने बाल उठाए हैं तो हमारे हमें यही एक्स्ट्रा बाल दिख रहे हैं। तो यही बालों की जो है कमी थी, इतने ही बाल हमने ठीक से नहीं हुए थे हमारे, बस अब हो गए। अब इन बालों की कर दें नोचिंग। नोचिंग करने के बाद हमारी कटिंग जो है वो कंप्लीट हो गई।
अब चलिए इन बालों को हम सेट करेंगे और देखेंगे कि इसका फाइनल लुक कैसा आ रहा है। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत सी लग रही है, मेहनत ही लगती है बहुत, तो आप एक लाइक तो कर ही दिया करो। और आप लोग अगर मेरी वीडियोस को देखते हो, पसंद करते हो तो कमेंट ज़रूर किया करो, मुझे पता चलेगा कि आप कितने लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं और सीख रहे हैं, है ना। अब देखिए ये कटिंग हो गई और चलिए मैं आपको अब सेट करके दिखाती हूँ। और ये बाल हैं कटे हुए, जितने बाल इनके एक्स्ट्रा निकले हैं वो ये हैं, तो ये भी मैंने दिखा दिया है आपको, इतने एक्स्ट्रा बाल निकलेंगे इस टाइप की कटिंग आप करते हो तो। और चलिए मैंने यहाँ पे प्रेसिंग मशीन से सेट किया है, आपको मैं ये सेटिंग किसी और वीडियो में डिटेल से बताऊंगी, तो देखो बालों का लुक और बताना ज़रूर कि कैसा लगा है। Thank you for watching, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, love you all.